वेलकम बचो आज हम बात करते हैं प्राइम फेक्टराइजेशन की प्राइम फेक्टराइजेशन क्या है कि आपने दिये हुए नंबर को प्राइम फेक्टर्स के मल्टिप्लिकेशन के फॉर्म में लिखना होता है इसे हम कहते हैं प्राइम फेक्टराइजेशन for example आप लेते हैं 10 ठीक है 10 को हम कैसे लिख सकते हैं 2 into 5 2 into 5 अब 2 और 5 कैसे नंबर है तो यह आप prime numbers देख रहे हो कि यह इनको कहते हैं prime numbers 2 और 5 कैसे नंबर है prime numbers ठीक है तो यह 10 की जो prime factorization है वो है 2 into 5 10 की prime factorization है 2 into 5 20 की prime factorization देखते हैं इसको कैसे लिख सकते हैं 2 into 2 into 5 ठीक है और इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं 2 raise to power 2 into 5 raise to power 1 दो आप देख रहे हो दो दो बार आ रहा है तो इसकी power जो है वो हमने दो लिख दी है यह power इसकी दो लिखी है और 5 one time आ रहा है तो इसको हम लिखते हैं 5 raise to power 1 ठीक है तो इसके आगे जो है वो हम लिख लेते हैं 25 number 25 25 को कैसे लिख सकते हैं 5 into 5 ठीक है तो इसको हम लिखते हैं 5 raise to power 2 5 square तो यह जो है आपके पास यह right side में जो आपको नजर आ रही है यह multiplication इसको हम कहते हैं prime factorization ठीक है एक example और लेते हैं say number is the 360 number say is 360 prime factorization हमने इसकी करनी है तो कैसे करेंगे तो इसके लिए हम लिखते हैं 360 और यहां पे हम इसको divide करना शुरू करते हैं prime numbers से ठीक है prime number first prime number is 2 first prime number is 2 अब आप इसको 2 से divide करेंगे क्योंकि यह divide हो करता है इसलिए हमने 2 लिखा ठीक है तो 2 से divide करते हैं आप 360 को तो कितना आएगा 180 180 को फिर आप 2 से divide कर सकते हैं तो कर दीजिए ठीक है यह आपके पास आएगा 90 90 to 180 ठीक है अब 90 फिर 2 से divide हो सकता है तो हम कर देते हैं इसको divide तो ये आएगा आपके पास 45 फिर हम इसको देख रहे हो कि आप ये 2 से divide होने वाला नहीं है पर ये क्या 3 से next prime number 3 से divide हो जाएगा हाँ जी हो जाएगा तो कर दीजिए तो ये 15 3 is a 45 ठीक है अब क्या ये इसी number से 3 से फिर divide हो जाएगा 5 3 is a 15 ठीक है और फिर आपके पास देख रहे हो कि एक prime number बच गया है पीछे ठीक है तो ये prime number जो है आप prime number से ही divide करना पड़ेगा उसी से divide करना पड़ेगा तो ये आपके पास 1 आजाएगा 5 को इस 5 को इस फाले 5 से divide करेंगे तो 1 आया ठीक है इसी तरीके से हमने उपर किये है तो अब यह 360 को हम कैसे लिख सकते हैं तो 360 को आप देखो कि 2 जो है वो 3 टाइम्स आ रहा है 2 टाइम्स आ रहा है 3 जो है वो 2 टाइम्स आ रहा है और 5 वन टाइम आ रहा है ठीक है तो आप इसको कैसे लिखेंगे 2 raised to power 3 3 इंटो 3 raised to power 2 इंटो 5 raised to power 1 यह इसकी प्राइम फेक्टरिजेशन हो गई है ठीक है थैंक यू वेरी मुच पर वाचिंग दे वीडियो